हेलो फ्रेंड, आज हम इतिहास का सेट थ्री लेके आ गए हैं। इस वीडियो और ऐसे जो भी वीडियो बनाए हैं उसका पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, उसे डाउनलोड कर लें, पढ़ने में आसानी होगा। इतिहास के इस सेट का या जितने भी सेट दिए हैं उनका क्वेश्चन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। यह क्वेश्चन या तो बिहार बोर्ड ट्वेल्थ क्लास में आ, आ गए हैं, पूछे जा चुके हैं, या तो पूछे जाएंगे। यह क्वेश्चन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप के संपर्क में जो भी बारहवां क्लास के स्टूडेंट हैं जो इस बार परीक्षा देने वाले हैं उसको पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए क्वेश्चन पर आते हैं। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ? Option B Pataliputra. Next, Mahatma Buddha का जन्म स्थान कहाँ है? Option D Kapilavastu. Next, Jain धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? Option D Mahavir Swami. प्रथम बौद्ध संगीत की किस शासक के काल में हुई? Ajatashatru, option A. Next, प्राचीन भारत का विश्व प्रसिद्ध विश्वविद्यालय कहाँ स्थित था? Option D Nalanda. Tripitaka साहित्य संबंधित है? ऑप्शन बी बौद्ध धर्म से। हीनयान एवं महायान संप्रदाय किस धर्म से संबंधित है? ऑप्शन बी बौद्ध धर्म। स्तूप संबंधित है? ऑप्शन बी बौद्ध धर्म। नेक्स्ट, महावीर स्वामी की पुत्री अनोज्या प्रियदर्शना प्रिय प्रियदर्शना का विवाह किससे हुआ था? जमाली से। इससे एक क्वेश्चन और बनता है कि महावीर स्वामी की पुत्री का नाम क्या था? तो अनोज्या, और वह एक प्रियदर्शना थी। महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांतों में कौन सा नया सिद्धांत जोड़ा था? ऑप्शन बी ब्रह्मचार्य। पुराणों की संख्या कितनी है? ऑप्शन बी अठारह। अशोक के द्वारा प्रचलित बौद्ध धर्म अशोक के द्वारा प्रचारित बौद्ध धर्म कहाँ प्रचलित नहीं हुआ? ब्रिटेन में। अर्थात सीरिया, श्रीलंका और जापान में बौद्ध अशोक के द्वारा प्रसारित बौद्ध धर्म प्रचलित हुआ था, लेकिन ब्रिटेन में नहीं हुआ था, इसलिए ऑप्शन बी हो जाएगा। महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ था कुंडल वन में। अगर अगर पूछेगा कि बुद्ध भगवान का जन्म कहाँ हुआ था तो वो हुआ लुम्बिनी वन, लुम्बिनी में। प्राचीन भारत में धम्मा की शुरुआत किस शासक ने की थी? धम्मा मन होता है धर्म। ऑप्शन सी अशोक। चौथी बौद्ध संगीति किस शासक के काल में हुई थी? Option D Kanishka. वेदों की संख्या कितनी है? Option B four. बौद्ध चरित्र की रचना किसने की? Option B Ashvaghosha. Akbar ने अबुल फजल से अपने स्वयं के काल का इतिहास लिखवाया। प्राचीन काल में ऐसी परंपरा कहाँ थी? ऑप्शन ए चीन में। अकबरनामा एवं आईने अकबरी का अनुवाद अनुवादक कौन थे? माने कि आईने अकबरी और अकबरनामा का अनुवादक कौन थे? माने अनुवादक कौन थे? इनका अनुवादक बेवरिज भी थे, जैरेट भी थे और ब्लैकमैन भी थे, ब्लैकमैन भी थे। अर्थात ऑप्शन हो जाएगा इनमें से सभी। तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया था? अकबर, ऑप्शन ए। किस ग्रंथ में आदम से लेकर अकबर के काल का इतिहास, अकबर के काल तक का इतिहास मिलता है? ऑप्शन बी अकबरनामा, जिनका लेखक कौन थे? अभी जिनका लेखक कौन थे? अबुल फजल। चलिए, शिकार के समय रास्ते में पड़ने वाले गांव में भू राजस्व संबंधित जानकारी किस सम्राट ने सर्वप्रथम प्राप्त की? Option A Akbar. तंबाकू पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया? Option C Jahangir. साम्राज्यवादी इतिहासकार हैं? Option B W H Moreland. Bharat में तंबाकू का पौधा लाया गया? ऑप्शन सी पुर्तगालियों द्वारा पुर्तगाल से।
आईने अकबरी के अनुसार अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया था? आईने अकबरी के अनुसार भूमि को चार भागों में बांटा गया था। सोलह सौ ईस्वी से सत्रह सौ ईस्वी के बीच भारत की आबादी लगभग बढ़ी थी पाँच करोड़। अबुल फजल कृत आईने अकबरी में किस शासक का वर्णन है? Option B Akbar. इसे देखिए, आईने अकबरी अकबर अकबर, इसे याद हो जाएगा आपको। अकबरनामा की रचना किसने की थी? तो ऑप्शन डी अबुल फजल। आईने अकबरी और अकबरनामा दोनों की रचना कौन किए थे? अबुल फजल किए थे। कुतुब मीनार का निर्माण किसने आरंभ किया था? कुतुब मीनार का निर्माण का आरंभ किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक। लेकिन इसका फिनिशिंग अंतिम थोड़ा सा बच गया था, लेकिन अंतिम का कार्य इल्तुतमिश। चलिए छोड़ देते हैं उसको। अकबर का वित्त मंत्री कौन था? अकबर का वित्त मंत्री ऑप्शन डी टोडरमल थे। आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? आईने अकबरी खुद पांच भागों में विभक्त है। आईने अकबरी किसने लिखा? अबुल फजल, ऑप्शन सी। दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी परिवर्तन की? यह क्वेश्चन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। Option B Mohammad Tughlaq. Mumtaz एवं शाहजहां की पुत्री, शाहजहां की पुत्री का नाम था, मुमताज एवं शाहजहां की पुत्री का नाम था जहान आरा, रोशन आरा और गौहर आरा, तीनों थे, इसलिए इनमें से सभी नाम हो जाए हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट, हुमायूं का भाई कौन था? बाबर के चार पुत्र थे, अर्थात हुमायूं अपने आप में चार भाई था। एक एक तो हो हुमायूं, दूसरा था कामरान, तीसरा था अस्करी और, और चौथा था हिंदाल, अर्थात ये सभी। मुगल कालीन चित्रकला किसके काल में चरमोत्कर्ष पर पहुंची? Option D Jahangir, Shahjahan. Next, Razmnama के रज़मनामा के नाम से किस ग्रंथ का फारसी अनुवाद किया गया? Option B Mahabharat.
गुलबदन बेगम ने किसके आग्रह पर हुमायूं नामा लिखा? अकबर के आग्रह करने पर गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा नामक पुस्तक लिखे थे। बादशाहनामा किसने लिखा? Option C Abdul Hamid Lahori. Next, Yasa. Yasa का अर्थ होता है राजकीय नियम। यासा का अर्थ होता है राजकीय नियम। यासका या राजकीय नियम किसने लागू किए थे? Option B Genghis Khan. Humayun Nama का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था? ऑप्शन ए हेनरी बेवरेज ने। लाडली बेगम किनकी पुत्री थी? Option A Noorjahan. Fatehpur Sikri, Fatehpur Sikri की राजधानी किसने बनाया? Option A Akbar. दरबार में अभिवादन का तरीका निम्नलिखित में से कौन सा था? कोर्निश भी था, फिर सजदा किया जाता था, फिर पाइबोस किया जाता था, अर्थात इनमें से सभी। सबसे आगे तो कोर्निश किया जाता था, उसके बाद सजदा, उसके बाद पाइबोस, अर्थात इनमें से सभी। अकबर ने किस सन में दीन ए इलाही धर्म चलाया? ऑप्शन डी पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में। दारा एवं शाहजहां के पास आगरा में रहती थी। ऑप्शन ए जहां आरा। दिल्ली में चांदनी चौक, चांदनी चौक का निर्माण किसने कराया? Option A Jahan Ara. Babur Changez Khan का कौन सा वंशज था? ऑप्शन डी चौदहवा। गुलबदन बेगम कौन थी? ऑप्शन सी लेखिका, क्योंकि इन्होंने बाबर नामक पुस्तक लिखा था और पुस्तक कौन लिखता है? लेखिका लिखती है। अकबर का संरक्षक बनकर किसने शासन किया? जब अकबर अकबर बारह वर्ष के थे तभी वह राजा बन गए थे, राजा बन गए थे। और अकबर नामा के बैरम खान के संरक्षण में अकबर राजा बने थे, इसीलिए ऑप्शन ए। अकबर के समय राजकुमारों को अधिकतम अधिकतम कितने मनसबदार बनाया गया? ऑप्शन डी बारह हजार।
भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? ऑप्शन डी बहादुर शाह जफर। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे तो अधिक सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। भारत का अधिक अंतिम मुगल सम्राट कौन था? पिछला ही क्वेश्चन है, बहादुर शाह जफर। मुगल चित्रकला किसके समय चरम चरमोत्कर्ष पर थी? Option D Shahjahan. Tuzuk ए जहांगीरी की रचना किसने की? तुजुक ए जहांगीरी, तुजुक ए जहांगीरी की रचना किसने की? Option C Jahangir. भारत में मुगल वंश के संस्थापक कौन थे? Option A Babur. Tuzuk e Baburi किसने लिखी? Option A Babur. Tuzuk e Baburi Babur लिखे और तुजुक ए जहांगीरी जहांगीरे लिखे थे, जैसे में है। Thank you. मेरे अगर अच्छा लगा वीडियो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड लाइक करें।